अश्कार मित्रो आप सभी का आपके अपने चानल एस्ट्रो फ्रेंड अंशू और वांशू बेस्टीज में स्वागत है मैं अंशू गुप्ता एस्टो लॉजर वास्टो एक्सपर्ट पामिस्ट एंडियूम लॉजिस्ट आज आपको बताऊंगी करज मुक्ति के उपाए यनि कि आपने यदि किसी को करजा दे रखा है और वे वेक्ति आपका पैसा नहीं लोटा रहा है तो ऐसी सिती में आप क्या उपाए करेंगे तो वीडियो को अंतक जरूर देखें और जो लोग चैनल पे नहीं हैं वे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें बेल आइकन प्रेस करके और पे क्लिक करें जिससे कि आपको वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले मित्रो मैं रोज जो भी टॉपि और जिसको करने से हमारा पैसा हमें वापस मिल जाए तो आज मैं आपको वह उपाए बताऊंगी जिसको करने से आपको पैसा मिल जाए सबसे पहले आपने अपने घर की नॉर्थ डिरेक्शन देखनी है आपके घर की north direction कहीं खराब तो नहीं है आपने वहां कौन सा color यूज़ कर रखा है north सा color नीला होता है तो कहीं आपने वहां red color तो नहीं यूज़ कर रखा है क्योंकि यदि direction आपने खराब कर रखी हो यदि जो color होता उसके opposite color आपने यूज़ कर लिया हो तो आपको परिशानी आ सकती है यदि आपने नौर्थ में red color यूज़ कर रखा है तो आपको दिया हुआ पैसा कभी वापस नहीं मिल पाएगा तो ध्यान दें कहीं वाँ पर कोई red bulb, red color के परदे या red color के सोफे या आपने कोई window लगा रखी हो तो उस पर कोई red color का paint ऐसी कुछ चीज़ तो नहीं है अगर ऐसा है तो उसे आप तुरंथ change करवाएं दूसरा आपने देखना है आपके घर की south direction आपके घर की south direction घर में पैसा लाती है जो आपके घर के main member होते हैं उनका प्राक्रम, उनकी मेहनत और आपको नहीं नहीं आशाे, नहीं नहीं उमीद जो मिलती है वो north, south direction से मिलती है तो कहीं south direction में आपने नीला रंग तो नहीं यूपकर रखा है क्योंकि south का रंग तो लाल है तो वहाँ आपने नीले रंग का कोई बल्ब या नीले रंग के कर्टन्स किसी भी फॉर्म में नीला रंग यूज कर रखा है अगर ऐसी सिती है तो भी आपके पास आपके घर में पैसा नहीं आएगा कि अरे वो मेरा पैसा नहीं लोटा रहा है अरे वो मेरा पैसा नहीं लोटाएगा मतलब जो भी एनर्जी है आप उस एनर्जी पे पहले खुद ही अंकुष लगा देते हैं यानि कि negative thoughts सबसे पहले आपका ही उसमें आ जाता है कि वो वेक्ति मेरा पैसा नहीं देगा ऐसा नहीं करना है आपने हमेशा जिस भी वेक्ति को पैसा दिया है आप ने मन में ये सोचना है कि वो मेरा पैसा बहुत जल्दी लोटा देगा क्योंकि पैसा तो उसमें आपका नहीं दिया है आप जो बात बोलते हो या इस ब्रह्मान में हम जो भी अपनी वानी बोलते हैं, वो हमेशा वहाँ जाती है, जहां हम जिसके लिए बोलते हैं, आपने अगर किसी वेक्ति के लिए बोला हुँँ, मेरा पैसा नहीं दे रहा है, तो वो एनरजी, वो वाइब्रिशन उस वेक्ति के पास जा रही है, आपने खुदी negative energy उनके पास भेजिए तो हमेशा जब भी आपने किसी को पैसा दिया हो तो आपने positive thought रखना है कि मुझे पता है मेरा पैसा बहुत जल्दी मिल जाएगा अब मैं आपको बताऊंगी एक उपाय जिसको करने से मालक्षमी की किरपा से आपका पैसा आपके पास बहुत जल्द आएगा आपने एक white color का paper लेना है यह उपाय आपने friday के दिन करना है friday के दिन सुबे नहाद हो के आप अपने मंदिर के पास बैठ जाएए नहीं तो इस direction में बैठ जाएए आपने क्या करना है आपने एक white color का paper लेना है उस white color के paper के उपर आपने Shree लिखना है जितना है मांट्र को की अपने लिखने के बाद आप सब ज्यादा श्रदा है आप लिखने के बाद आप लक्षिम आधकी सबसे ज्यादा पैसा जल से जल मुझे दिलवा दीजिए ऐसा आपने उस पर लिखना है उसके बाद आपने इस पेपर को फोल्ड कर देना है फोल्ड करने के बाद आपने इस पेपर को अपने सामने रखना है और कमल गट्टे की माला से कमल गट्टे की माला लेनी इसमें कमल गट्टे की माला लोटा देगा अब आपने क्या करना है कि जब आप अपने पैसे के लिए उस व्यक्ति को कॉल करेंगे तो आपने Northwest Direction में बैठना है जो आपके घर की Northwest Direction है वहाँ पर आप बैठेंगे बैठने के बाद आप मालक्षमी को याद करेंगे और अपने East को याद करेंगे और उनसे प्रे करेंगे कि हेश्वर मैं अब उस वेक्ति से अपने पैसा मांगने जा रहा हूँ मेरा पैसा आप मुझे वापस दिलवा दीजिए ऐसे प्रे करने के बाद फिर आप उस वेक्ति को कॉल करिए और मन में यह सोचिए कि मुझे पता है कि वेक्ति मेरा पैसा लटा देगा आप खुद ही देखेंगे जब आप इतने positive thought के साथ यह सब चीजे करेंगे तो बहुत जल्द आपका पैसा मिल जाएगा अब यह उपाए आपने पेपर तो एक बार बना लिया उसको आपने मंदिर में रख दिया अब आपने डेली जब आप सुबह नहा दो के पूजा करते हैं तो पूजा करने के बाद उस पेपर को हाथ में लेना है मालक्षमी से और अपने इस्ट से प्रे नहीं हूं कि जिस जिसने इसको किया है उनको बहुत जल्दी इसके रिजल्ट मिले हैं एक उपाय आपने और करना है आपने अपने लेफ्ट हैंड पर यह शुक्र परवत होता है इस शुक्र परवत पे आपने 858 देख लिए 858 आपने अपने शुक्र परवत पे लिखना है सुबह नहाने के बाद उसके बाद इसको आप पूरा दिन लिखा रहने देंगे अगर आपको लगता है कि काम करते करते हैं यह हलका होगी है तो इसको आप दुबारा लिख लीजिए इसको आपने नेले रंग के पैंसे लिखना है जब आप इसको लिखेंगे तो लिखने के बाद भी आपने मन में प्रे करनी है जहां भी आपका पैसा रुका हुआ है कि वहां से मेरा पैसा बहुत जल्द आ जाएगा मुझे पूरा विश्वास है और इसको आप पूरा दिन लिखा रहने देजिए उसके बाद अगले दिन फिर आप लिख लीजे यनि कि इसको आप जितना लिखेंगे यह आपका लखी नंबर है अगर आपका पैसा रुका हुआ है तो वो भी आएगा और आने के बाद भी आप इसको continue लिख सकते हैं आप जिस भी field में यदि वेपार में है तो वेपार में आपका पैसा और आएगा यदि आप नौकरी में है तो नौकरी में आप तरक्की करेंगे तो आपने धियान रखना है कि ये मिठना नहीं चीए इसकी vibration कहीं से break नहीं होनी चीए तो इस चीज़ का आपने धियान रखना है तो मित्रो यह ती जानकारी कि आपका रुका हुआ पैसा कैसे वापस आए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सरूर करिएगा जादा से जादा वीडियो को शेयर करिएगा कि हो सकता है कि आपको एक positive काम करने का फल मिल जाए आपके शेयर करने से किसी के परेशानी दूर हो जाए या किसी का भी रुकावा पैसा वापस आजाए जादा से जादा कमेंट्स करिएगा और मुझे कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा कि ये उपाय करने के बाद आपके पैसे जल से जल वापस आ गए है मित्रो मेरे दो यूटूब चैनल से एक्ट्रो फ्रेंड अन्शू और वंशन बेस्टिस तूनों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करने बेल आइकन प्रेस करके आल पे क्लिक करने जैम आता दी आपका दिन शुब हो तो बंदें पुष्टी बर्दनम